Hey guys, welcome to channel A1 Academy, जहां bsc nursing रिलेटेड हर एक अपडेट आपको सबसे पहले देखने को मिल जाता है। यस गाइस, मैंने जैसे कहा था वैसे ही हुआ है। फाइनली आपका राउंड टू यहाँ पर जो होने जा रहा है उसके डेट्स यहाँ पर रिलीज़ कर दिए गए हैं और एज पर माय स्टेटमेंट वही हुआ है। मैंने कहा था विद इन अ टू डेज़ आप सभी के राउंड टू के जो डेट्स है वह आ जाएंगे। और देखिए प्रीवियस टाइम 2022 में जो हुआ था वह भी इस बार होने जा रहा है। आप सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी और तगड़ी खुशखबरी है जो कि हर एक स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहने वाली है। सबसे पहले तो यहाँ पर शेड्यूल जो है आपका Cap Round 2 के लिए उसे डाउनलोड करके मैं पूरा आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। आप देख सकते हो अभी अभी यहाँ पर नोटिस जारी किया गया है, Cap Round 2 के लिए पूरा शेड्यूल यहाँ पर दे रखा है। आ, आपको मैं एक एक पॉइंट यहाँ पर समझा दूंगा, डोंट वरी। सबसे पहले चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। सबसे पहले तो यहाँ पर मैंने नोटिस डाउनलोड कर ली है, चाहे तो आप टेलीग्राम पे जाकर नोटिस देख सकते हो, वहाँ पर मैं अपलोड कर दूंगा। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको यहाँ पर नोटिस डाउनलोड कर लेनी है। आप देख सकते हो यहाँ पर शेड्यूल फॉर Cap Round 2, और मैंने जैसे कहा था वैसे ही हुआ है। मैंने कहा था आपको विद इन टू डेज आएगा और फाइनली आप देख सकते हो आपका नोटिस जारी हो गया है। राउंड टू की पूरी एक्टिविटी यहाँ पर दे रखी है। और फाइनली हर एक स्टूडेंट के लिए यहाँ पर खुशखबरी यही है कि आप फिर से चॉइस form filling कर सकते हो, आप फिर से अपने कॉलेजेस ऐड कर सकते हो। और बहुत सारे स्टूडेंट Cap Round 1 भी भूल गए थे कि हमें यहाँ पर कॉलेजेस डालना है एज पर प्रेफरेंस, तो उनके लिए भी यहाँ पर बहुत बड़ी खुशखबरी है। सबसे पहले मैं आपको एक एक यहाँ पर स्टेटमेंट बता देता हूँ। यह, यह देख सकते हो एक्टिविटी में सबसे पहले तो क्या होगा, चार तारीख को, चार तारीख को सीट मैट्रिक्स जारी होगा Cap Round 2 के लिए। फिर ऑनलाइन प्रेफरेंस यहाँ पर चॉइस form filling जैसे ही आपने Cap Round 1 के लिए किया था, बट बहुत सारे छात्रों ने यहाँ पर काउंसलिंग परचेस नहीं की थी और बहुत सारे छात्रों ने किधर भी यहाँ पर प्रेफरेंस डाल दिए थे। इसकी वजह से उन्हें 95, 99 लगभग परसेंटेज होके भी कॉलेज नहीं मिला। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे आए थे मेरे पास जो रिजर्व कैटेगरी से थे, उन्हें अगर 10-15 कॉलेज भी डाल दिए अच्छे से तो उनको सीट मिल सकता था, लेकिन उन्होंने कुछ माइनर मिस्टेक की है। तो इस बार आपको कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है, मैंने पहले ही आपको बताया था Cap Round 1 में। तो चलिए, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर चार तारीख को आपका Cap Round 2 के लिए पूरा सीट मैट्रिक्स आएगा जो हमारी टीम पूरा एनालिसिस करके आपको देगी। Then on online preference choice form filling process पर भी आपको यहाँ पर वीडियो मिल जाएगा, किस प्रकार आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा वो ओनली जो यहाँ पर हमारे counseling team में है उनको ही देखने को मिलेगा कि चॉइस form filling किस टाइप आपको करना पड़ेगा। मैं आपको भी यहाँ पर गाइड कर दूंगा। देन देख सकते हो आप चार तारीख से लेकर छः तारीख तक आपको लगभग चार पाँच छः मतलब तीन दिन आपको मिल जाता है। तो आप देखिए यहाँ पर किसी भी दिन आप अपना चॉइस फॉर्म फिलअप कर सकते हो। Then one declaration of selection list, जैसे डिक्लेरेशन Cap Round 1 का हुआ था वैसे ही टू का होगा। और देन वन यही आपको तीन से चार दिन मिलेंगे एडमिशन लेने के लिए। अब देखिए यहाँ पर क्या कुछ चेंजेस हुए इस बार। 2022 में सेम हुआ था, मैंने कहा था आपको कि इस बार भी लगभग लगभग चांसेस है आपके यहाँ पर राउंड टू में चॉइस फॉर्म फिलअप करने के। तो बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर एक्साइटेड होंगे कि भाई साहब अच्छा हुआ, नहीं तो हमारा पूरा वन ईयर बर्बाद हो जाता। तो आपको वीडियो पूरा वॉच करना है। जो भी यहाँ पर आप देख सकते हो instruction for candidate for insertion of college code, अब आपको कॉलेज कोड जब इंसर्ट करना होगा कैप राउंड 2 के चॉइस form filling के लिए, तो आपको क्या कुछ चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखना है, मैं सबसे पहले आपको समझा दूँ, ठीक है। तो चलिए थोड़ा यहाँ पर आ, मेरा जो स्क्रीन है थोड़ा ऊपर ले लेता हूँ, आपको पूरा यहाँ पर समझाना है। अब देखिए, Instruction for candidate, the college code should be inserted anywhere above the allotted preference of first cap round as per the notice. जैसे नोटिस आई है, नोटिस के अनुसार आपको कैप राउंड 1 में जो भी कॉलेज मिला है उसके ऊपर आप बहुत सारे कॉलेज ऐड कर सकते हो। आपको यहाँ पर कॉलेज भी मिल जाएंगे। यह सभी कॉलेज का एनालिसिस हमारा टीम यहाँ पर करने में जुट गया है। मतलब हर एक कॉलेज का स्टेटस क्या है, कौन से कॉलेज में हॉस्पिटल अटैच है, प्रीवियस टाइम कट ऑफ क्या गया था, हर एक कैटेगरी लिए सीट कितने हैं, हर एक यहाँ पर बात हमारे यहाँ पर काउंसलर टीम को पता है, ठीक है ना। देर वर इंटेक कैपेसिटी कितनी है, कॉलेज कोड क्या है, क्या कुछ सब कुछ इन्फॉर्मेशन इसकी आ, हमारा टीम निकालने में जुड़ा है। सबसे पहले तो देखिए कितने कॉलेजेस है, लगभग 45 कॉलेज है। मतलब मैंने प्रीवियस टाइम भी आपको कहा था 157 लगभग प्राइवेट कॉलेज थे 2022 में, और हमने सीईटी सेल को कॉल भी किया था जब आपका राउंड 1 के लिए चॉइस form filling प्रोसेस चल रहा था, तब उन्होंने कहा था कि लास्ट डे हम कॉलेज बढ़ाने वाले हैं, बट तभी भी बढ़े नहीं थे। और इस बार आप देख सकते हो, जैसे मैंने बहुत सारे वीडियो में कहा है कि राउंड 2 में आपके कॉलेज बढ़ेंगे। आप पूरे यूट्यूब चैनल पर देखिए, किसी ने इतनी आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, ठीक है ना। तो इतनी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आपको A1 Academy चैनल के माध्यम से मिलती है, प्लस काउंसलिंग सपोर्ट भी मिलता है, तो आप अभी परचेस कर लीजिए, ठीक है। इस प्लेटफॉर्म पर आपको फुल ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दी जाती है और लास्ट राउंड तक, यानी कि जो फाइनल राउंड होगा इंस्टीट्यूशनल राउंड 1 2 3, जो आपके कैप राउंड 3 होंगे, देन वन आपका जो मॉपअप राउंड 1 होगा या फिर 2 होगा, और फाइनल आपका इंस्टीट्यूशनल राउंड होगा, उसमें भी आपको सपोर्ट करेगा। ओवरऑल जो काउंसलर टीम है, bsc nursing के ही स्टाफ है, टीचर है, तो आप अभी काउंसलिंग परचेस कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि आप देखिए यहाँ पर फुल इंस्ट्रक्शन में आपको समझाने वाला हूँ। अब देखिए यहाँ पर क्या कुछ लिखा है कि जिन्होंने यहाँ पर फर्स्ट राउंड में जिनको कॉलेज मिला है, तो उनके कॉलेज के ऊपर आप कितने भी कॉलेज ऐड कर सकते हो, जो आपको यहाँ पर लिस्ट भी कॉलेज की मिलेगी, यह भी कॉलेज आप ऐड कर सकते हो। Then one second point, candidate who were not allotted any seat in cap round first. अब देखिए जिनके सामने लिखा था कि चॉइस नॉट अवेलेबल, वो सुनिए, candidate who were not allotted any seat in cap round first can insert the college code anywhere as per preference. ये बहुत अच्छी बात है। यह आप दिमाग में बैठा लीजिए कि अगर आपको कैप राउंड 1 में कोई भी कॉलेज नहीं मिला है, आपने मिस्टेक किया है, बहुत सारे मिस्टेक, किधर भी प्रेफरेंस लग दिया, बहुत कम कॉलेज रखे हैं, ठीक है, और आपने यहाँ पर उनका कट ऑफ नहीं देखा, हॉस्पिटल अटैच है क्या, यानी कि जो कैंपस है किस टाइप कैंपस है, शहर में है या फिर ओवरऑल किसी यानी कि दूसरी जगह है, ये सब कुछ चेक करना होता है। तो आपने नहीं किया है तो अभी काउंसलर टीम को यहाँ पर आप मैसेज कर लीजिए या फिर फॉर्म फिलअप करिए, यहाँ पर आपको फुल सपोर्ट मिलेगा। मैं लास्ट में बता दूंगा कि क्या कुछ फैसिलिटी आपको हमारा जो टीम है काउंसलर टीम प्रोवाइड करता है, ठीक है। सबसे पहले देखिए आपके लिए यहाँ पर बहुत बढ़िया सुवर्ण संधि है, जो कि एक मराठी में वर्ड है, ठीक है। तो आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जो कि आपको यहाँ पर फिर से मौका मिला है। अब कैप राउंड 3 में मौका मिले या ना मिले, इस बात का आपको पूरा फायदा लेना है। Candidate who were not allotted any seat in first cap round, college code anywhere as per preference आप एडिट कर सकते हो।
They will be allotted as per the new sequence of preference as per the merit. आपके मेरिट के अनुसार आपको कॉलेज मिलेगा जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे Cap Round 2 के लिए। आप अब कभी भी यहाँ पर फॉर्म एडिट कर सकते हो, कोई भी कॉलेज किसी भी यानी कि नंबर पर आप रख सकते हो। यहाँ पर फुल ऑफ फुल आपके लिए फुल अपॉर्चुनिटी है। Candidate who were not allotted any seat in Cap Round 1 can insert the college code anywhere as per the preference. They will be allotted as per the new sequence of preference as per merit. Then one देखिए, candidate who have not given a single preference miss to the preference. मैंने जैसे कहा था बहुत सारे स्टूडेंट ने Cap Round 1 में पार्टिसिपेट ही नहीं लिया था, मतलब उनने फॉर्म फिलअप नहीं किया था, बहुत सारे स्टूडेंट की डेट छूट गई थी, तो ऐसी गलती हुई थी आपके आ, आपके साथ ओवरऑल। बट यहाँ पर आपको फिर से एक, एक न्यू अपॉर्चुनिटी दी गई है। अब देखिए वो अपॉर्चुनिटी क्या है। यहाँ पर कहा गया है अगर आपसे बाय मिस्टेक Cap Round 1 छूट गया है, आपने कोई भी सिंगल भी प्रेफरेंस नहीं दिया है, मिस हो गई आपसे प्रेफरेंस लिस्ट बनाना, तो आप फिर से यहाँ पर प्रेफरेंस न्यूली एडेड कर सकते हो। बट आपको यहाँ पर माइनर मिस्टेक अब नहीं करना। जैसे कि आप देख सकते हो candidate who have not given a single preference miss to the give preference in previous process, such candidate can give only preference of newly added BSc nursing college. But आपके लिए ओनली यह जो न्यू एडेड कॉलेज है उनको ही आप प्रेफरेंस दे सकते हो। तो आपको प्रेफरेंस बहुत सोच समझ कर देना है। चाहे तो आप काउंसलिंग सपोर्ट ले सकते हो जो कि आपको एंड तक आपके काम आने वाली है, लास्ट राउंड तक आपको कॉलेज मिलने तक आपको सपोर्ट रहने वाला है। कभी भी आप कॉल कर सकते हो, कोई भी डाउट पूछ सकते हो, चाहे आपके पेरेंट्स के साथ बात करना है तो आपके पेरेंट्स के साथ भी बात कर सकते हैं। और आप यही नहीं, उनका रिजल्ट देखिए, ओवरऑल Cap Round 1 में लगभग 187 स्टूडेंट ने यहाँ पर हमारी काउंसलिंग परचेस की थी और 187 में लगभग 150 को यहाँ पर कॉलेजेस मिले हैं और 50 स्टूडेंट ने लगभग यहाँ पर betterment process पूरा किया है, डन किया है। तो बेटरमेंट को तो उनको बहुत अच्छे कॉलेज मिलेंगे, डोंट वरी। और हाँ गाइज, अभी भी आप परचेस कर सकते हो। हमारा यहाँ पर 100 का न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है, लगभग 100 स्टूडेंट की इंटेक कैपेसिटी हम रख रहे हैं, जिनका हम अच्छे से काउंसलिंग कर देंगे, उनको कॉलेज मिलने तक फुल सपोर्ट रहेगा। तो यह अपॉर्चुनिटी मिस मत करिए, मैं आपको लास्ट में दे दूंगा कि क्या कुछ इसमें आपको फैसिलिटी प्रोवाइड होने वाली है। अब देखिए आपको यह जो थर्ड पॉइंट है वो उन छात्रों के लिए जिन्होंने यहाँ पर Cap Round 1 को मिस किया था, उनसे छूट गया था, ठीक है। Then मन देखिए candidates who have sorry candidate who has failed to join the allotted college of Cap Round 1 within the time can also fill choice preference. अब यहाँ पर देख सकते हो आपको मैंने कहा था कि जो कैंडिडेट यहाँ पर Cap Round 1 में उनको सीट मिला था, लेकिन वो Cap Round 1 के लिए कोई भी कॉलेज नहीं गए हैं, कॉलेज जाके उन्होंने न तो बेटरमेंट की और न तो एडमिशन ली, तो वह यहाँ पर राउंड 2 खेल नहीं सकते थे। लेकिन अब देखिए आप वह भी यहाँ पर चॉइस फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, तो उनके लिए एक न्यू अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आ गई है। आप देखिए मैं बता दूँ, candidate who had failed to join the college of Cap Round 1 within the time can also fill uh, preference for newly added college. But उनके लिए भी newly added ही कॉलेज आप ऐड कर सकते हो। तो newly added college की पूरी लिस्ट, पूरा एनालिसिस, पूरा ओवरऑल क्या कुछ है उसमें, हॉस्पिटल अटैच है, सब कुछ यहाँ पर हमारा टीम एनालिसिस कर रहा है। तो आपको पूरी हेल्प रहेगी, सपोर्ट रहेगा। आप देखिए यहाँ पर।
They will be considered only for newly added college, uh, they will uh, not be considered uh, considered if they do not add any college. ठीक है, अगर आपने कोई कॉलेज ऐड नहीं किया तो फिर आप खेल से बाहर हो, इसलिए आपको सोच समझकर कॉलेज ऐड करना है। देन वन फोर्थ पॉइंट आप देख सकते हो, candidates who have status retention form can also fill the choice preference for newly added colleges, however they will be considered only for newly added college only. मैं यह भी आपको समझा देता हूँ। जैसे कि आपने अगर स्टेटस रिटेंशन फॉर्म आपके पास है, आपने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म फिल कर दिया, फिर भी आप चॉइस फॉर्म प्रेफरेंस फॉर्म फिर से यहाँ पर न्यूली ऐड कर सकते हो कॉलेजेस। बट जो न्यूली लॉन्च कॉलेज हुए हैं, जो न्यूली एडेड हुए हैं, वही कॉलेज आप ऐड कर सकते हो जिन्हें रिटर्न रिटेंशन फॉर्म भर के आ गए हो। कॉलेज में आपने रिटेंशन फॉर्म दिया है, आपके लिए भी यहाँ पर न्यू अपॉर्चुनिटी आई है। मतलब सी टी सेल ने इस बार किसी के साथ भी नाइंसाफ़ी नहीं की है, सबको यहाँ पर बराबर रखा है और सबको यहाँ पर कुछ ना कुछ न्यू अपॉर्चुनिटी दी है। तो आप देखिए यहाँ पर अगर आपने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म कॉलेज को दिया है, फिर भी आप जो न्यूली कॉलेज है एडेड वह आप यहाँ पर फिल कर सकते हो। मैं फिर से पढ़ के बताता हूँ। Candidate who have status retention form can also fill the choice preference for newly added colleges. However, they will be considered only for newly added college. But आपका ओवरऑल यही रहेगा कि आप जो न्यूली कॉलेज है वही ऐड कर सकेंगे। और जैसे कि लास्ट पॉइंट देखिए, the previous choice preference filling during cap round one can not be deleted, edited और कैंसिल। अब देखिए आप, मैं आपको बता दूं जो कि बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है आप सभी स्टूडेंट के लिए जिनको भी यहाँ पर कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है कैप राउंड वन में, उन्होंने कुछ माइनर मिस्टेक की है, बहुत कम कॉलेज ऐड किए हैं, तो उन सभी के लिए यहाँ पर काउंसलर टीम बैठी है और आपके लिए यहाँ पर जो आ, मैं बोलूँगा एक अपॉर्चुनिटी है, इसे मत मिस करिएगा। अब देखिए लगभग कितने कॉलेज बढ़े हैं। List of permitted college by M U H S Nashik added cap round cap round two के लिए बहुत सारे कॉलेज ऐड किए गए। अब देखिए यहाँ पर जो कि कॉलेज कोड के साथ आपको इंटेक कैपेसिटी मिल रही है, बहुत सारे कॉलेजेस ने लगभग हंड्रेड तक इंटेक कैपेसिटी रखी है। तो मैंने जैसे कहा था राउंड टू के लिए कितने परसेंटाइल है, कितने रैंक है, तो आपको कॉलेज मिल सकता है। तो अभी आप काउंसलिंग परचेस कर लीजिए, आपका फुल सपोर्ट यहाँ पर होगा। और फाइनली बात करूँ यहाँ पर तो हंड्रेड हंड्रेड सीट तक यहाँ पर कुछ कॉलेजेस में इंटेक कैपेसिटी दिखा रहा है। तो आपके लिए यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है कि आपको यहाँ पर कॉलेज मिलेगा ही मिलेगा अगर आपका परसेंटाइल और रैंक अच्छा है तो। तो इन सभी कॉलेज का ओवरऑल पूरा डाटा एनालिसिस हमारी टीम कर रही है। तो आप अभी यहाँ पर जो हमारा काउंसलर टीम सपोर्ट है वो परचेस कर लीजिए। मैं इन शॉर्ट आपको बताता हूँ क्या कुछ फीचर्स आपको यहाँ पर मिलने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर BSc nursing counselling by BSc nursing staff member, मतलब जो bsc nursing के स्टाफ मेंबर है वह आपको फुल सपोर्ट करेंगे आपके काउंसलिंग में। तो जैसे कि देख सकते हो आपको काउंसलिंग में आपको क्या कुछ सपोर्ट मिलने वाला है। BSc nursing counselling by BSc nursing staff member, जो कि bsc nursing के ही टीचर है, स्टाफ है, जो आपको फुल सपोर्ट करने वाले हैं, आपको कॉलेज मिल जाएगा। ओवरऑल अगर आपके परसेंटाइल और रैंक अच्छी है, फिर भी आपको यहाँ पर कॉलेज नहीं मिल सकता अगर आपने प्रेफरेंस सही से नहीं फिल किया। तो यही माइनर मिस्टेक यहाँ पर हमारा टीम सुधारेगा, आपको बताएगा कौन सा कॉलेज आपको किस नंबर पे डालना है, न्यूली एडेड कॉलेज भी आपको किस टाइप यहाँ पर प्रेफरेंस फॉर्म फिल करना है, किन प्रेफरेंस पर कौन सा कॉलेज रखना है, सब कुछ। अब देखिए अबाउट द सर्विस, क्या कुछ आपको सर्विस मिलने वाले बहुत इंपॉर्टेंट है और आज ही का ऑफर है, आज का ऑफर है जो कि सेवन नाइन नाइन में आपको मिलेगा। बाद में यहाँ पर लगभग वन थाउजेंड यहाँ पर क्रॉस करेगा। देखिए आप देखिए phone call session until the admission, आपकी जब तक एडमिशन नहीं हो जाती तब तक आपको फ़ोन कॉल सेशन, आप कभी भी फ़ोन कॉल कर सकते हो। पेरेंट्स के साथ भी हमारा जो टीम है वो बात करेगा, आपके पेरेंट्स भी हमसे बात कर सकते हो। So don't worry. Then one after payment student will add in counselling room, आपका पेमेंट होते ही आपको काउंसलिंग ग्रुप में ऐड किया जाएगा। Then one Telegram group में ऐड किया जाएगा। आपके सभी क्वेश्चन डाउट सॉल्व होंगे, किसी भी टाइम में आप कभी भी कॉल करिए। अदर बेनिफिट बेनिफिट्स भी आपको मिलेंगे, एक्सक्लूसिव सर्विस आपको दी जाएगी। व्हाट्सअप चैटिंग करिए, वॉइस मैसेज करिए या फिर आप खुद भी यहाँ पर रिटर्न मैसेज कर सकते हो। देन वन देखिए counselling support only for Maharashtra student, Maharashtra student के लिए यहाँ पर सपोर्ट रखा गया है। Help in make preference list, then one आपकी प्रेफरेंस लिस्ट, कॉलेजेस सब कुछ जो न्यूली एडेड है और प्रीवियस टाइम आपने कुछ माइनर मिस्टेक की है उन्हें भी सुधार देगा टीम। ओके, देन वन देखिए cap round two, cap round यानी कि आपके वन हो, टू हो, थर्ड हो, फोर्थ हो, जितने भी आपके कैप राउंड हो, मॉपअप राउंड हो और फाइनल आपका इंस्टीट्यूशनल राउंड हो, तब तक आपको सपोर्ट मिलेगा। All cap round support. If you want college contact number then it will be also provided by BSc nursing staff member. अगर आपको यहाँ पर आप फिर से पढ़िए, if you want college contact number then it will be also provided by BSc nursing staff member. जो हमारे bsc nursing के टीचर है, अगर आपको किसी कॉलेज का नंबर चाहिए, कॉन्टैक्ट करना है, तो भी आपको यहाँ पर हेल्प करेगा हमारा टीम। देन फाइनली आप देख सकते हो support up to mop up round and walk in college spot round, जो आपको कॉलेज पर जाके स्पॉट राउंड करना पड़ता है, यानी कि जो फाइनल वैकेंट सीट रहते हैं कॉलेज जाकर एडमिशन लेना पड़ता है, तब तक आपको यहाँ पर पूरा सपोर्ट मिलने वाला है। और फाइनली आप देख सकते हो जस्ट फ्यू सीट रिमेनिंग, कुछ सीट ही बचे हैं। तो अभी हाल फिलहाल में हम हंड्रेड का ही यहाँ पर बैच बना रहे हैं, जो कि हंड्रेड स्टूडेंट को ही यहाँ पर हमारे बैच में एनरोल करने का मौका मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं तो सबसे कांटेक्ट कर सभी की इन्फॉर्मेशन लेना, उनको सब कुछ बताना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट फटाफट से एनरोल कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। और आज का ऑफर है लिमिटेड है सेवन नाइन नाइन। फिर यहाँ पर लगभग कल बारह बजे या फिर दो बजे के बाद ऑफर लगभग वन थाउजेंड प्लस क्रॉस कर जाएगा, जो कि नाइन नाइन तक यहाँ पर हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर जिन्होंने यानी कि काउंसलिंग ली है उन्हें ही bsc nursing staff member से फॉर्म किस तरह भरना है अनलिस्टेड वीडियो लिंक से बताया जाएगा। मतलब आपको एक वीडियो मिलेगा जो अनलिस्टेड होगा, आपके सिवा कोई नहीं देख पाएगा। जिसने काउंसलिंग परचेस की है उसी को वो वीडियो मिलेगा, जिसे आप देख के कोई भी माइनर मिस्टेक न करके अच्छी तरह से फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। फुल आपको सपोर्ट मिलेगा। और हाँ, आपको एक अच्छा कॉलेज मिले इसके लिए फुल सपोर्ट आपको एंड तक होगा। तो गाइस क्या सोच रहे हो, अभी परचेस कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए सीईटी सेल ने बिग अपॉर्चुनिटी रखी है सभी कैंडिडेट के लिए कि आप न्यूली यहाँ पर कुछ कॉलेजेस है जो कि ऐड कर सकते हो, और जिन्हें यहाँ पर कोई भी कॉलेज नहीं मिला उनके लिए भी आप यहाँ पर बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो चलिए गाइस नेक्स्ट वीडियो में हम इससे भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाले हैं, तो चैनल पर बने रहिए। और हाँ, न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। और हाँ, अभी यहाँ पर आप काउंसलिंग परचेस कर लीजिए जो कि आपको कम ऑफर में यहाँ पर मिल रही है।
बाद में यहाँ पर ऑफर बढ़ने वाला है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जाइए फॉर्म फिलअप करके दीजिए। और हाँ, विद इन ट्वेंटी मिनट आप सभी को यहाँ पर कॉल सेशन आना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए गाइज, इसी तरह के ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए।